हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास फोर्थ के सब्जेक्ट मैथमेटिक्स के वीक नंबर 24 की worksheet को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस worksheet का टॉपिक है HEAVY AND LIGHT। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन है, draw a picture of a beam balance in the box given below. बच्चों यहाँ पर दिए गए बॉक्स में आपको एक तराजू की पिक्चर बनानी है, तो आप इस तरीके से बनाएंगे। अब है question number two, when weighing both pans of a weighing scale should have the same weights. बच्चों जब हम एक तराजू से कोई भी वजन तोलते हैं तो बच्चों जो उसके दोनों पलड़े हैं वो इक्वल होने चाहिए। Balance both the sides pan one and pan two of the weighing scale in the table given below. बच्चों नीचे जो है पेन वन और पेन टू दोनों का वजन नीचे की टेबल में दिया गया है। बाय एडिंग और subtracting a quantity two from pan two. तो बच्चों यहाँ पर आपको पेन टू से क्वांटिटी को सब्ट्रैक्ट करना है या फिर ऐड करना है और जो पेन वन है उसके बराबर करना है। तो बच्चों यहाँ पर पेन वन का वेट है और यहाँ पर है पेन टू। तो बच्चों देखते हैं टेबल। पेन वन में बच्चों जो वेट है वो है 250 ग्राम और पेन टू में जो प्रेजेंट वेट है वो है 225 ग्राम। तो बच्चों इसमें अब हम क्या करें कि 250 ग्राम के बराबर हो जाए, तो बच्चों इसमें प्लस कर लेंगे 25 ग्राम। तो बच्चों यहाँ पर प्लस का साइन लगाएंगे और यहाँ पर 25 ग्राम लिखेंगे, तो बच्चों इसके इक्वल हो जाएगा। अब बाकी भी हमें ऐसे ही करने हैं। यहाँ पर है वन के जी, तो बच्चों प्रेजेंट वेट है पेन टू में 980 ग्राम। अब हम क्या करें कि ये वन के जी के इक्वल हो जाए, बराबर हो जाए, तो बच्चों हम क्या करेंगे इसमें प्लस कर लेंगे 20 ग्राम। तो यहाँ पर प्लस का साइन लगाएंगे और यहाँ लिखेंगे 20 ग्राम। तो बच्चों प्लस करने पर पूरा वन के जी हो गया दोनों में। अब नेक्स्ट है फाइव के जी। अब प्रेजेंट वेट जो है पेन टू में वो है five thousand five hundred fifty gram. तो बच्चों अब फाइव किलोग्राम करने के लिए हम क्या करें, तो बच्चों हम इसमें से 550 ग्राम जो है माइनस कर देंगे। तो बच्चों यहाँ माइनस का साइन लगाएंगे और यहाँ पर 550 ग्राम लिखेंगे, तो बच्चों इसके इक्वल हो जाएगा घटाने पर। नेक्स्ट है 750 ग्राम और प्रेजेंट वेट है पेन टू में 850 ग्राम। तो बच्चों अब क्या करें कि 750 हो जाए। तो बच्चों पेन टू में से हम क्या करेंगे 100 ग्राम जो है माइनस कर देंगे। यहाँ पर माइनस का साइन लगाएंगे और यहाँ पर लिखेंगे 100 ग्राम। तो बच्चों इसके इक्वल हो जाएगा। नेक्स्ट है 1 किलोग्राम और पेन टू में है 1200 ग्राम। तो बच्चों अब 1 किलोग्राम करने के लिए क्या करें, तो बच्चों हम इसमें से माइनस कर देंगे 200 ग्राम वेट। तो बच्चों यहाँ पर माइनस का साइन लगाएंगे और यहाँ लिखेंगे 200 ग्राम। तो बच्चों ये 1 केजी के इक्वल हो जाएगा।
अब क्वेश्चन है, Radha and her family were shifting to another village. Radha और उसका जो परिवार है वो दूसरे गांव में शिफ्ट हो रहे थे। दे लोडेड द थिंग्स, उन्होंने बोझ जो है भर लिया, कितना given in the list below, जो कि लिस्ट में दिया गया है। ऑन अ बुलक कार्ट, किस पर? बैलगाड़ी पर। But the bullock cart was not able to move, लेकिन जो बैलगाड़ी है वो चल नहीं सकती क्योंकि it could not pull weight heavier than 400 kilogram, क्योंकि ये जो बैलगाड़ी है 400 किलोग्राम से ज़्यादा वजन जो है नहीं खींच सकती। अब बच्चों यहाँ पर टेबल में देख सकते हैं थिंग्स लोडेड, जो कि उस पर वजन भरा गया है। अ सैक ऑफ वीट, गेहूं का एक बोरा जो है 100 किलोग्राम का है। अ सैक ऑफ राइस, चावल का बोरा है 80 किलोग्राम का। वाटर टैंक है 50 किलोग्राम, अलमीरा 70 kilogram, tables 10 KG, sofa 70 KG, chairs 12 KG, mattresses 20 KG, utensils 8 KG and bamboo ladder 10 KG. तो बच्चों ये जो है टोटल आइटम्स हैं जो कि बुलक कार्ट पर हैं। तो बच्चों हम देखते हैं इनका वेट कितना है टोटल। तो यहाँ पर देखेंगे बच्चों 8 एंड 2 कितने होते हैं, 10 की 0 कैरी 1, उसके बाद 2 3 4, 4 एंड 7 11 12, 12 एंड 7 4, 24 एंड 8 32, और ये 1 प्लस कर लेंगे कितना हुआ 33। तो 33 का यहाँ 3 लिखेंगे, कैरी कितने हो गए 3, ये 1 है 1 में 3 और प्लस कर देंगे कितने हो गए 4। तो बच्चों तो बच्चों टोटल वेट कितना हो गया 430 kilogram. Now answer the following question is what is the total weight they loaded on the cart. बच्चों कार्ट पर जो उन्होंने वेट लोड किया है वो टोटल कितना है। तो बच्चों आंसर है 430 के जी। क्वेश्चन है which of the things listed above should be remove to make the weight equal to 400 kilogram. अब बच्चों जो भी उन्होंने कार्ट पर लोड किया है उनमें से कौन सी थिंग्स को रिमूव किया जाए, हटाया जाए कि इसका जो वजन है वो 400 केजी हो जाए। तो बच्चों यहाँ पर आंसर है table plus chair plus utensils. बच्चों यदि हम टेबल, चेयर और यूटेंसिल्स के इस पेयर को हटाते हैं तो कितना हो जाएगा सामान 400 केजी वेट का। तो बच्चों कैसे यहाँ पर देख सकते हैं टेबल, चेयर, तो बच्चों टेबल है, ये चेयर है और यूटेंसिल्स। तो बच्चों 10 एंड 12 कितने होते हैं 22 एंड 8 30। तो बच्चों कितना हो गया तीनों का 30। तो बच्चों यदि हम इन्हें हटा देंगे तो वेट कितना हो जाएगा 400 केजी। अब बच्चों ऐसे ही यहाँ पर पेयर है चेयर, यूटेंसिल्स और बैम्बू लैडर। यदि हम इन तीनों के पेयर को हटाते हैं तो तब भी बच्चों कितना हो जाएगा 400। ऐसे ही बच्चों टेबल और मैट्रेसेस को हटाते हैं तब भी इतना हो जाएगा, मैट्रेसेस, बैम्बू लैडर। तो बच्चों आपको इनमें से कोई सा भी एक पेयर हटाना है ताकि इसका वेट जो है 400 किलोग्राम हो जाए। तो बच्चों आप अपनी चॉइस से इनमें से किसी भी पेयर को यहाँ पर लिख सकते हैं। क्वेश्चन है name the heaviest object you have ever seen. बच्चों यहाँ पर आपको आपने जो भी कभी सबसे हैवी, सबसे भारी ऑब्जेक्ट देखा है उसका नाम लिखना है। तो बच्चों answer the heaviest object I have seen is a train, कि एक ट्रेन है जो कि मैंने सबसे भारी ऑब्जेक्ट देखा है। तो बच्चों यदि आपने इसके अलावा भी कुछ देखा है तो आप उसका नाम यहाँ लिख सकते हैं।
Life skill banking, observe the front page of your bank passbook. बच्चों आप अपनी बैंक की पासबुक का फ्रंट पेज देखेंगे। Which of the following information did you find on it, आपको इसमें से कौन कौन सी इंफॉर्मेशन मिली है। राइट इट, यहाँ पर लिखना है। कस्टमर नेम, तो बच्चों आपकी पासबुक में जो कस्टमर का नेम है उस नेम को लिखेंगे। तो बच्चों आपकी पासबुक है तो आप ही का नाम होगा, तो यहाँ पर सभी अपना नाम लिखेंगे। Number of digits in your account number, आपके अकाउंट नंबर में कितनी डिजिट्स हैं, तो बच्चों काउंट करके लिखेंगे। तो बच्चों it may be 15, 14, 17, 12, 13, तो बच्चों आप काउंट करके यहाँ लिखेंगे। नेम ऑफ बैंक, बैंक का नाम लिखेंगे, आपकी पासबुक पर लिखा होगा। जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए है Punjab National Bank. Branch of bank, बच्चों आपके बैंक की कौन सी ब्रांच है, तो बच्चों यहाँ पर लिखेंगे। जैसे कि एग्जाम्पल है Gol market Delhi. M I C R code 9 digit, तो बच्चों एम आई सी आर कोड जो है वो आपकी पासबुक पर लिखा हुआ होगा फर्स्ट पेज पर। तो बच्चों जैसे कि यहाँ पर दिया गया, तो बच्चों आप भी देखकर यहाँ लिखेंगे जो कि 9 डिजिट का होता है। I F S C code जो कि 11 डिजिट का होता है, तो बच्चों आपकी बैंक पासबुक के फ्रंट पेज पर लिखा होगा, तो यहाँ पर लिखेंगे। अब क्वेश्चन है read the below given chart for the monthly income of the family. बच्चों यहाँ पर दिए गए चार्ट को फैमिली की मंथली इनकम जानने के लिए पढ़ें। Chart 1 and the expenditure of the family for a particular month, और किसी पर्टिकुलर मंथ के लिए जो फैमिली का खर्चा है उसे चार्ट 2 में पढ़ें। Then answer the question that follow, और उसके बाद आंसर दें। तो बच्चों यहाँ पर देखेंगे chart 1 monthly income of family, family की मंथली इनकम कितनी है। तो मेंबर्स है, ग्रैंडफादर की है इनकम 7000, फादर की है 9000, मदर की है 6000। तो बच्चों टोटल कितनी हो गई, 9 एंड 7 16, 16 एंड 6 22। तो बच्चों टोटल जो इनकम है 22,000। अब है एक्सपेंडिचर, तो बच्चों बिल्स किस किस के, इलेक्ट्रिसिटी, फ़ोन एक्सेट्रा, तो कितना इसका अमाउंट है 1500। रेंट एंड फी जो है वो है 6500। ग्रॉसरीज और जो बाकी के खर्चे हैं वो कितना है 5800। तो बच्चों टोटल कितना हो गया 1500 एंड 6500 कितने हो गए 8000, 8 एंड 5800 प्लस करके कितने हो गए 13,800। तो बच्चों टोटल कितना हुआ 13,800। अब क्वेश्चन है what is the total monthly income of the family. Family की टोटल जो मंथली इनकम है कितनी है 22,000। Calculate and write the expenditure of the family for the given month. अब बच्चों जो टोटल एक्सपेंडिचर हैं फैमिली के वो कितने हैं मंथली, तो बच्चों मंथली हैं 13,800। Does the family have to withdrawal some amount from the bank to meet the expenditure of the month. क्या जो फैमिली है उसे अपने जो एक्सपेंडिचर है खर्चों के लिए और पैसे बैंक से निकालने की ज़रूरत होगी? तो बच्चों नहीं, क्योंकि जो इनकम है वो ज़्यादा है, जो एक्सपेंडिचर है वो कम है। इट मीन्स उनके पास और भी पैसे बच जाएंगे।
If yes, यदि हाँ, then how much is to be withdrawn. तो बच्चों यहाँ पर लिखेंगे नो, नो नीड। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, does the family is left with extra money to be saved in their bank account. क्या फैमिली के पास बैंक अकाउंट में सेव करने के लिए एक्स्ट्रा पैसे बचे हैं? If yes, यदि हाँ, then what is the saving of the month. तो महीने की कितनी सेविंग होगी? तो बच्चों आंसर है येस, हाँ लिखेंगे यहाँ, और क्या करेंगे, 22,000 में से 13,800 को माइनस कर देंगे, तो कितने बचे, 8,200 जो है वो फैमिली की सेविंग है पर मंथ। तो बच्चों यहाँ पर लिखेंगे। संस्कारशाला, where there is love there is life, जहाँ प्रेम है वहीं जीवन है, किसने कहा है? महात्मा गांधी ने। फूड एंड ड्रिंक में आज आप क्या लेंगे? Include your home made chutney, curd, lassi, butter milk etcetera in the diet and learn how to make them. बच्चों आज अपनी डाइट में आप क्या लेंगे? घर पर बनी हुई चटनी, दही, लस्सी और बटर मिल्क, मक्खन, ये सब चीज़ें लेंगे और बच्चों आप इन्हें बनाना भी सीखेंगे। Activity, make a video of 1 to 10 minutes of yoga and exercise and send it to your class teacher. बच्चों आप अपने घर पर योगा करते हुए या फिर कोई एक्सरसाइज करते हुए 1 या 2 मिनट की वीडियो बनाएंगे और अपने क्लास टीचर को भेजेंगे। अब बच्चों नेक्स्ट है स्पोर्ट्स। आज आप खेल में क्या करेंगे? Do any exercise and yoga of your choice every day. बच्चों आप रोजाना अपनी चॉइस का कोई भी योगा या फिर एक्सरसाइज करेंगे। Daily routine, include the following habits in your daily routine. बच्चों दी गई हैबिट्स को आप अपने डेली रूटीन में इंक्लूड करेंगे। Begin your day by greeting your parents. अपने पेरेंट्स को अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day. दिन में 2 बार दांतों को ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना नहाएं। Drink plenty of water and eat a balance diet. बच्चों पर्याप्त मात्रा में पानी पिएंगे और संतुलित आहार लेंगे। अवॉइड टचिंग योर फेस, अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently, और अपने हाथों को नियमित रूप से धोएं। Complete your homework on time, और अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.